Hello Friends, Welcome to Quant Study Quant Study में एक बार फिर आपका स्वागत है आज हम करने जा रहे हैं हमारे Maths का Ratio Proportion Chapter और उसका भी हम आज करेंगे Part 3 इससे पहले हम दो पार्ट कर चुके हैं और जिन बचों ने वो दो पार्ट नहीं लगाए मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि पहले वो दो पार्ट लगा लिजिए क्योंकि हर पार्ट एक दूसरे पार्ट से इंटर रिलेटिड है अगर आप वो दो पार्ट नहीं लगाओगे तो आपको Part 3 का कुछ समझ नहीं आएगा तो शुरू करते हैं हमारा आज का Part 3 शुरू करने से पहले मैं चाहूंगा कि आप हमें फटाफट से यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लिजिए इसके लावा हम फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी एक्टिव है जल्दी से हर जगा हमें फॉलो कर लीजिए और कोई भी अपडेट को मिस्मक कीजिए तो आज का टॉपिक हम शुरू करेंगे अडिशन, सब्ट्रेक्शन, डिफरेंट वैल्यूज की ठीक है डिफरेंट वैल्यूज की अब आपको अगर याद होगा जिरोंने last class लगाई थी ratio proportion की तो हमने वो class end की थी ऐसे questions में जहां दो quantities की पुरानी और नई ratios दी गई थी और उनके बीच addition जै subtraction जो होनी थी वो same number की थी जैसे दो quantities के बीच में जो add होना था old और new ratios में 30 add होना था 30 मतलब दोनों में add होना था quantities में या फिर 10 subtract होना दोनों quantities से ऐसे questions हमने किये थे यह जो question है यह अलग type का है यह उसकी नई type है और अगर नई type हम कर रहे हैं तो उसके लिए जो हम trick रखेंगे वो भी तो नहीं होगी ठीक है इस question में क्या है older new ratios इसमें भी वैसी हैं जैसे पुराने questions में थी बस इसमें जो difference है उनके बीच का older new ratios के individual quantities के बीच का difference है वो different different होगा दोनों quantities के लिए तो चलिए देखते हैं यह question कैसे करना है आप देख सकते हैं जो ratios और exact values दी गई है उसे मैंने इस pattern में लिख दिया ठीक है पहले old ratios फिर नहीं और फिर फाइनली exact values अब ट्रिक यह है कि हम पहले उपर के चार numbers को cross multiply करेंगे वो value हमारी आएगी units में units यानी assumed value यह देखिए 5 into 4 आगे 20 और 8 into 3 आगे हमारे पास 20 अब लिया इनका difference जो आई 4 unit आपको बड़े से छोटा number को subtract करना है यह फरक नहीं पड़ता कि आपने 5 into 4 को पहले लिखा है यह 8 into 3 को पहले लिखा है इस step में हमने last के 4 number को cross multiply किया वैसे ही 2 values आई और उनका difference लिया ठीक है अब जो difference यह जो 2 values आई थी और जिसका difference जो हमारे 360 आए है यह आगी exact value यह वो exact value है जिससे हम 4 unit को वो करेंगे compare करेंगे चार unit की value आगी 360 एक unit की आई 90 अच्छा अब total number of student पहले before addition वतलब की add करने से पहले कितने बच्चे थे सबसे पहले जो सबसे beginning की बात कर दी जो basic ratio दी हुई थी वो थी 5 into 8 तो उनको हमने add किया वो बनके 13 और वही हमें 13 की value निकाल नहीं है 1 unit की value हो 90 तो 13 unit की value होगी 13 into 90 which is 1170 यह आगे आपके पास second question in an army selection process the ratio of selected to unselected candidates was 6 is to 1 if 30 less had applied and 10 less selected the ratio of selected to unselected would have been 7 is to 1 how many candidates had applied for the process अब इन्होंने कहाए कि पहली कुछ ratio थी selected to unselected की पहले कुछ में 30 less हुआ कुछ में 10 less हुआ अब ratio बनकी 7 is to 1 अब इस question को हमें solve करना है क्योंकि दो अलग-लग values है 30 और 10 हम उसी method से solve करेंगे देखे कैसे अब आप देख सकते हैं जो ratios और exact value दी गई थी उसे मैंने इस pattern में लिख दिया सबसे उपर है old ratio selected और unselected की 6 is to 1 फिर हमने नीचे लिखी नई ratio वो है 7 is to 1 और बीच में उन्होंने कहा है if 30 less had applied and 10 less selected ठीक है अब जो हमारे पास exact value दी गई है वो selected और apply की है तो हम जो है select और unselected की ratio में काम नहीं करेंगे हम क्या करेंगे इस जो unselected की ratio इसको convert कर देंगे applied में ठीक है तो कैसे convert करेंगे हमारे पास old fraction थी old ratio थी 6 is to 1 की selected और unselected की यानि अगर 6 unit बच्चे select हो रहे हैं तो 1 unit बच्चे जो हैं वो unselect हो रहे हैं तो total कितने बच्चे होंगे total बच्चे unselected प्लस select ही होंगे तो total बच्चे हो जाएंगे 7 unit unselected के लिए वैसी new ratio में selected तो 7 ही रहेंगे और 1 unit जो है वो unselect हो रहे हैं तो total कितने होंगे जिन्होंने apply किया होगा 8 होंगे साथ जो select हो रहे हैं और एक जो unselect हो रहे हैं तो वही हमने ratios में लिख दिया तो हमारी new ratios बन गी कुछ ऐसी old आगी 6 is to 7, new आगी 7 is to 8 जैसा मैंने explain किया अब हम exact values लिख देंगे सबसे नीचे और solution शूरू करेंगे वैसे ही जैसे हमने first question में किया था देखिए हमने cross multiply किया 6, 8 आगया 48, 7 into 7 आगया 48 difference आया वही 1 unit का फिर नाच के नीचे के 4 नंबर को हमने cross multiply किया 7 into 30 आगया 210, 10 into 8 आगया 80 difference आगया 130 अब 1 unit को हम 130 से compare करेंगे तो हमारे तो 1 unit की value आगी 130 सिदा-सिदा अब उन्होंने कहा है number of candidates बताने हैं जो कि select हुए थे पहले जब question हमने start किया तो वो कितने थे वो 7 unit थे तो 130 into 7 कितना आगया 910 अच्छा ये आगया एक नए type का question the ratio of income of A and B is 7 is to 4 expenditure of A, B, C is in ratio 865 उपर सिरफ A और B की थी नीचे A, B के साथ C भी आ गया अब उन्होंने कहा कि C ने 2000 रुपे spend किये B ने 800 रुपे save किये हमें A की saving बतानी है ठीक है जी अब हमें पता है कि जो हमें ratios दी गई थी income की और expenditure की वो हमने इस pattern में लिखती जैसा कि हम हर question start करते हैं ठीक है हमें पता है कि अगर A की savings हमें निकालनी है तो उसकी income और expenditure हमें पता होना चाहिए है ना क्योंकि saving of A कैसे होगी income होगी हमारे पास उसमेंस expenditure हम minus कर देंगे तो हमारे पास saving आ जाएगी spend किये बिल्कुल तो C का जो expenditure है वो ratio में है 5 unit और C का expenditure है वो exact value में 2000 तो हम इनको compare कर देंगे 5 unit अगर 2000 के बराबर है तो question में 800 तो अब एक चीज़ दीखिए अगर आपके पास B का expenditure है और B की saving है यानि B कितना खर्च कर रहा है और खर्च होने के बाद कितना save हो रहा है वो B को उनको add करने पर B की monthly salary आ जाएगी बिल्कुल आ जाएगी तो हमने 2400 और 800 को add किया तो हमारे पास B की monthly income आगी 3200 नेक्स टेप में हमने क्या किया कि जो हमें ratios में B की income दीगी थी वो 4 unit थी और जो हमारे exact value हमने अभी अभी निकाली वो है अब expenditure of A हमने पहले निकाला था C की help से वो था 3200 तो A की savings कितनी होगी A की savings होगी 2400 अब next question आता है rupees 1620 is distributed among A, B and C such that A gets 20% of B and C together यानि कि A को अगर 20% मिल रहा है अगर B और C का total 100% है तो A को उसमें से सिर्फ 20% ही मिलेगा ठीक है also B gets 20% less than A and C together what is the amount received by C तो हमने ऐसे लिख लिए हमें पते 20% की value होती है 1 by 5 तो नीचे वाली value हमने दे दी B और C को क्योंकि A को compare की जा रहा है और B और C से और मैंने आपको explain किया था कि fraction का जो denominator होता है वो हम उस number को देते हैं जिससे compare किया जा रहा है तो B और C की होगी 5 इनिट तो A की होगी कितनी 1 इनिट क्योंकि B और C A को जो है वो B और C का 20% मिल रहा था ठीक है next line हमारे पास आ गई कि हमें जो B को जो मिल रहा है B को as an individual कितना मिल रहा है A और C के जितना भी मिल रहा है उससे 10% 20% less ठीक है तो ऐसे लिख लिए हमने 20% less हमें 20% की value होती है 5 तो A और C को हमने 5 इनिट दे दिया अब B को जो है वो A और C से 20% less मिल रहा है शिरफ 20% नहीं मिल रहा है 20% less मिल रहा है तो अगर A और C को 5% मिल रहा है तो 5% का 20% होता है 1 unit और वही हम 5 से less कर देंगे तो हमारे पास B को मिल जाएगा 4 unit अब आप देख सकते हैं B की value आप अगर सबसे उपर put करें तो C की value 1 आएगी और वही C की value अगर हम यहां नीचे put करें A की भी 1 है C की भी 1 है तो A प्लस C 5 unit बन नहीं रहा तो यानि हमारी दो different equation में A B C की value अलग अलग आ रही है अब हम क्या करेंगे हम इन उपर वाली equation और नीचे वाली equation में A B C को add कर देंगे क्यों क्योंकि A B C जो है उनकी different values नहीं हो सकती अगर उनकी different values न नहीं होनी चाहिए पर यहां जो difference आएगा उसको हम किसी number से multiply करके दोनों की difference को बराबर कर देंगे और जिस भी number से multiply करके वो difference बराबर हो रहा होगा वही हम इन ratios को लिए multiply कर देंगे तो हमारी जो values आएंगी वो ultimately same हो जाएगी अब देखते हैं कैसे उपर हमने add किया तो A plus B B plus C आ रहा है हमारे पास 6 unit नीचे हमने add किया तो A plus B plus C हमारे पास आ रहा है 9 unit मैंने आपको अभी अभी बताया कि addition को हमें कुछ भी करके बराबर करना है तो एक ऐसा number जो इन दोनों के table में आता है वो है 18 ठीक है तो 18 लाने के लिए हम 6 को 3 से multiply करेंगे और 9 को 2 से multiply करेंगे 18 बन जाएगा addition बराबर होगी अगर सिक उपर वाली term में 3 multiply हो रहा है तो उपर वाली जो ratios है उसमें भी तो 3 multiply होगा यानि B plus C में 5 units में भी 3 multiply होगा और A में भी 3 multiply होगा वैसे ही नीचे वाले के लिए A plus C में 2 multiply होगा और B में 2 multiply होगा ये सब करने के पाद हमारे पास जो new values आजेंगी तो B plus C में जब 3 multiply होगा तो वो बन गया 15 unit A में जब 3 multiply होगा 3 unit वैसे ही नीचे वाली में A plus C में जब 2 multiply होगा 10 unit और B में जब 2 multiply होगा 8 unit अब हमारे पास value आगी अब आप इसको verify भी कर सकते हैं कैसे आपको पता है A जो है वो 3 unit है आप नीचे वाली equation में डालोग तो C आजएगा हमारे पास 7 unit ठीक है C आगे हमारे पास 7 unit वो हम सबसे top वली equation में डालेंगे तो B आजएगा हमारे पास 8 unit और last में देखिए B हमारे पास 8 unit ही आ रहा है तो इससे हमारी equation जो है वो verify भी होगी अब हम आगे बढ़ते हैं अब C की value 7 unit आगी ठीक है हमें question में क्य direct value क्या दी है A plus B plus C में 1620 distribute हो रहा है अब C है 7 unit और A plus B plus C के ratio में मतलब जो हमने assumed value है वो कितनी बनेगी 18 unit तो 18 को हमने compare के 1620 के साथ 1 unit की value आगी 90 ठीक है 1 unit की value 90 है C का share कितना है 7 unit का share है तो 90 को जब हम 7 से multiply करेंगे तो C की value आज़े कि 630 यानि 1620 में से 630 रुपीज जो है वो मिलेंगे C को अब है हमारा 5 फिफ्ट कोशन यह कोशन हमारा कह रहा है कि एक train है उसमें अलगलग डिब्बे होते हैं एक होता है first class AC second class third class ऐसे डब्बे होते हैं और अलगलग डिब्बे के अलगलग fairs होते हैं तो वही तीन classes के fairs जो है है वह first class में जा रही है four जो है वह second में और 10 जो है वह third में ठीक है अब उन्होंने कहा कि total sales कितनी हो यह ticket की 41400 यह एक exact value जिससे हम end में compare करेंगे उन्होंने कहा है कि second class से total जितनी भी money generate हुई है वह हमें बताओ भाई कितनी है ठीक है तो हम अपना solution शुरू करते हैं सबसे पहले हमें पता है कि total fair कैसे बनता है 5 into 10 50 रूपीज ठीक है तो वैसे ही हमने formula बना लिया कि एक person का fair उसके बाद जितने भी person travel कर रहे हैं उस डिब्बे में उसका total fair आ जाएगा अब हमने क्या किया first class से जो हमारे पास fair आ रहा है ठीक है first class में हमने assume कर लिया कि 10 रूपीज है वो first class की एक ticket का fair है और नीचे देखिए ratio में बंदे कितने जा रहे हैं उसमें 3 बंदे यह सब assume करके चल रहे हैं हम अभी हमने यह exact values नहीं मानी है तो 10 रूपे एक ticket का है और 3 बंदे जा रहे हैं तो first class से हमारे पास 30 रूपे आ जाएंगे जिसको हमने 30 युनिच लिखा हुव है similarly second class में और चार बंदे जा रहे हैं तो second class से हमारे पास 32 रूपीच आ जीएंगे 32 युनिट आज similarly third class उसमें 3 रुपे है, 3 unit है price और 10 unit बंदे जा रहे हैं, तो total कितने होगे, 30 unit का fair हमें third class कमा के दे रही है, अब अगर हम इन 3 को sum कर देंगे, तो हमारे पास total आ जाएगा कि 3 classes से कितना पैसे जनरेट हुआ है, बिल्कुल आ जाएगा, तो हम तीनों का sum किया, और 92 हमारे पास आ किया total sum, और question में हमें दिया था कि total fair कितने 41400, तो हमने 92 को 4140 से compare किया, और 1 unit की value आ गी हमारे पास 450, अब उन्होंने कहा है कि second class से कितना fair generate हुआ, अब आप मुझे बताइए कि ये जो question demand कर रहे है, ये क्या demand कर रहे है कि second class में एक ticket की कितनी value है, ये पूछ रहे है, या फिर second class से total कितने बंदे बैटे थे और एक ticket का कितना price है, तो total second class ने हमें कितना वैसा generate करके दिया है, ये पूछ रहे है कि total कितना generate करके दिया है, तो total कितना generate किया था हमने जब यह भी solve किया 32 units उसने generate किया था एक unit की value 450 है तो 32 की कितनी होगी 450 into 32 which is 14400 is the fair collected by second class ठीक है अब हमारे आज का topic हुआ है खतम आज मैं आपको दो questions दूँँगा solve करने के लिए क्योंकि इस topic के साथ हमारा ratio proportion के सारे concept खतम हो चुकी है तो यह रहा question आपकी screen पर पहला question कहा रहा है कि दो बंदे हैं उनकी monthly income है 8 is to 5 की ratio में ठीक है उनने कहा है कि आप वो expenditure करते हैं वही 5 is to 3 की ratio में अगर वो save कर रहे हैं पहला बंदा save कर रहे है 1200 और दूसरा बंदा save कर रहे है 1000 तो उनकी salaries में यानि 8 is to 5 उसमें difference क्या आ रहा है हमें 8 is to 5 का difference बताना है अब आपको clearly दिख रहे है कि एक बंदा अलग amount save कर रहा है दूसरा बंदा अलग amount save कर रहा है तो ये question मैंने आज ही करा है आज ही मैंने आज का topic इनी question से start किया है ये question आप बीना पीछे जाए बीना वीडियो में पीछे जाए अभी के अभी solve करने की try करो अगर आपसे question हो गया यानि आपको आज का concept clear हो गया ये आगया next question और last question sum of rupees 9900 is divided among ABC in such a way that B gets 2 by 3 of what A and C get यानि कि B को जितना मिल रहा है A plus C का 2 by 3 मिल रहा है C gets 3 by 8 of A and B how much A gets ये भी question मैंने आपको आज ही करा है तो ये जो आज के homework के दो questions हैं ये आज के ही topic पे based है ये दोनो question वीडियो में बापीस जाए बीना solve कीजिए अगर आपसे ये दोनों question हो गए है यानि आपको वीडियो अच्छे से समझागी है वीडियो खतम करने से पहले मैं एक important चीज कहना चाहूंगा कि अगर आप match करने जा रहे हो तो मेरी एक request है आप copy और pen लेके बैठें अगर आपको लगता है कि आप सिर्फ एक वीडियो को देखेंगे सुनेंगे और आपको match आ जाएगी तो ऐसा नहीं होगा तो मेरी एक request है जब भी मैं आपको उ screen पर कोई question आता है उससे पहले लिख लीजिए खुद try कीजिए बेशिक x लेके कीजिए लंबे method से कीजिए पर कुछ try कीजिए इससे आपको पता चलेगा कि at least आपका base तो clear है फिर आप सिर्फ tricks पे और जल्दी जल्दी question solve करने पे ध्यान देएंगे ठीक है तो मेरी आपसे एक request है जब भी question देखोगे जब भी आप वीडियो शुरू करोगे copy और pen लेके बैठिये हवा में match नहीं होगी और इसी के साथ मैं आज का lecture खतम करता हूँ आपका ratio proportion का topic हो चुका है खतम आप please इस वीडियो को like कीजिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए और इस वीडियो को अपने friends के साथ share कीजिए Thank you